अस्सलाम वालेकुम। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की छठी क्लास है। पिछली क्लास में हमने तकरीबन जो है इंसर्ट को क्लियर कर दिया था। आज पेज लेआउट पे काम करेंगे। पेज लेआउट का क्या काम है, तो यहाँ पे देखिए ये मार्जिन्स है। मार्जिन्स का काम है, जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये नॉर्मल जो पेज होता है हमारा, ये आप देखेंगे कि पेज के चारों तरफ जो है एक इंच का जो एरिया है वो हमें खाली दिखाई दे रहा है। ये देखें एक इंच का left, right, top and bottom पे जो है हमें एरिया जो है एक इंच का खाली मिल रहा है। मार्जिन्स में हम जब जाएंगे तो यहाँ पे मुख्तलिफ कैटेगरीज पड़ी हुई हैं, पेज की लेआउट बनी हुई जो MS office की अपनी है। नैरो पे आप देखें दिखा रहा है, नैरो पे 0.5, चारों तरफ से आप 0.5 भी दे सकते हैं, पर इससे आप कम नहीं दे सकते। अगर आप यहाँ से देखें तो मुख्तलिफ़ किस्म की जो साइज़ें हैं इसकी ऑटो बनी हुई हैं, वो भी आप चेक कर सकते हैं। कस्टमाइज़ में आप जाके यहाँ से आप मज़ीद भी इसको टॉप, बॉटम, लेफ़्ट और राइट की जो साइज़ है आप फ़ॉन्ट की चेंज कर सकते हैं। ये चीज़ें अक्सर हमें ऑफ़िसों में काम आती है। जब हम office में किसी प्रिंट का काम कर रहे होते हैं, किसी पेज का, तो आपने अक्सर देखा होगा कि ऑफ़िसों के अंदर लेटरहेड बने हुए होते हैं ऑफ़िसों के, जो टॉप से तकरीबन दो इंच या ढाई इंच के होते हैं, दो या ढाई इंच में उनका मैटर होता है। तो प्रिंट में जो है आपको उसकी सेटिंग बनानी पड़ती है ताकि प्रिंटिंग में जो है आपका लेआउट नहीं आए, जो आपकी अपनी कंपोजिंग की हुई फ़ाइल है वो सिर्फ प्रिंट की हुई है। तो यहाँ से आप पेज सेटअप में आके मार्जिन्स की कस्टमाइज़ पेज में आके पेज सेटअप से यहाँ पे आप अपनी मर्ज़ी से सेटिंग कर सकते हैं। और ये लैंडस्केप भी है, पोर्ट्रेट भी है। लैंडस्केप जो है वो साइड पेज कहलाता है, जो साइड से बड़ा होता है और हाइट जो है उसकी कम होती है और वेथ जो है उसकी बड़ी हो जाती है। और पोर्ट्रेट जो है उसकी लंबाई पेज की बड़ी होती है और वेथ जो है कम होती है। और यहाँ पे आप देखेंगे पेपर में, यहाँ पे मुख्तलिफ जो है पेपर की साइज़ें भी पड़ी हुई हैं। ए थ्री भी है, लीगल साइज़ भी है, इस तरीके से यहाँ पे ए फोर है। जो अमूमन हम साइज़ इस्तेमाल कर रहे होते हैं office में वो होती है ए फोर साइज़। यहाँ पे आप किसी भी साइज़ को सिलेक्ट करके और मार्जिन से आप यहाँ से पेज की सेटिंग करके आप ओके करेंगे तो यहाँ आपकी पेज जो सेटिंग है वो अप्लाई हो जाएगी आपके पेज में। फ़िलहाल मैं नहीं करना चाहता।
ओरिएंटेशन, देखिए ये वही चीज़ है जो हमने मार्जिन्स के कस्टमाइज पेज में देखी थी। ये सेम वही काम है, पर इसने यहाँ पे इसको वाज़े करके दिखाया है कि ओरिएंटेशन में आप यहाँ से भी पोर्ट्रेट कर सकते हैं और लैंडस्केप कर सकते हैं। इसी तरीके से यहाँ पे आप देखें साइज़, साइज़ यहाँ पे बाहर भी इसने दी हुई है, बाहर भी इसका ऑप्शन रखा हुआ है कि आप यहाँ से साइज़ मुख्तलिफ साइज़ दे सकते हैं। लीगल साइज़ है, ए फोर साइज़ है। ए फोर साइज़ तकरीबन ए फोर साइज़ ही होता है और ऑफिसों में जो होता है वो लेटर होता है या ए फोर साइज़ होता है। यहाँ पे अगर आप मज़ीद सेटिंग करना चाहते हैं तो यहाँ पे देखिए कस्टमाइजेशन भी है, मोर पेज साइज़ भी है। यहाँ पे आप कस्टमाइजेशन सेम वही चीज़ है जो आपने देखी थी पहले, यहाँ से भी आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। फ़िलहाल मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ। कॉलम्स, कॉलम्स का क्या काम होता है कि जैसे कि ये मेरी एक पैराग्राफ है, कोई मुझे कहता है कि ये वाली जो सेकंड पैराग्राफ है इसको दो कॉलम में करो, तो मैं इस एरिया को रेंज में लूँगा और यहाँ पे कॉलम्स को मैं जैसे ही क्लिक करूँगा तो आप देखेंगे यहाँ पे बता रहा है कि two columns, three columns, left से हो या राइट से हो। तो मैं यहाँ से फ़िलहाल टू कॉलम करता हूँ तो ये देखें ये टू कॉलम जो है मेरा मैटर जो है चेंज हो गया। ये अक्सर ऑफिसों में चीज़ इस्तेमाल होती है, आपने अखबारों में देखा होगा, मैगज़ीन में देखा होगा, वहाँ पे ये चीज़ इस्तेमाल होती है कॉलम। तो आप वहाँ से कॉलम सेट कर सकते हैं। यहाँ पे मैं इसको एरिया को रेंज में लूँगा यहाँ तक और कॉलम्स में थ्री कॉलम भी कर सकता हूँ और लेफ़्ट साइड से भी मैं कर सकता हूँ, इस तरीके से मैं राइट साइड से भी कर सकता हूँ और दोबारा मैं इसको वन कॉलम भी कर सकता हूँ। तो ये कॉलम का कॉन्सेप्ट बड़ा अच्छा है। तकरीबन office वगैरह में या कहीं पर आप न्यूज़पेपर की जॉब वगैरह कर रहे हैं तो वहाँ पे ये चीज़ इस्तेमाल होती है कॉलम्स की। तो आपको छः कॉलम में या सात कॉलम में आठ कॉलम में कोई अखबार बनानी होती है तो आप यहाँ से उसके कॉलम सेट कर सकते हैं और मोर कॉलम्स में जाके आप यहाँ से नंबर ऑफ़ कॉलम्स बढ़ा भी सकते हैं और अपनी मर्ज़ी के हिसाब से आप यहाँ से कॉलम दे सकते हैं। लाइन नंबर्स, लाइन नंबर्स क्या है कि यहाँ पे मैं हूँ और जैसे ही मैं यहाँ से लाइन नंबर कंटिन्यूअस करूँगा तो आप देखेंगे कि जो मेरी लाइन है हर लाइन पे नंबर आ जाएंगे और इसने सिर्फ इस पैराग्राफ को पकड़ा है। और यहाँ पे जब मैं आऊँगा दोबारा लाइन नंबर डालूँगा तो ये लाइन नंबर कंटिन्यू हो जाएंगे। हर पैराग्राफ पे जो है ना ये आपको ये लाइन नंबर डाल के दे देगा कि आप इसको कंटिन्यू करना चाहते हैं लाइन नंबर्स को तो आप इस पैराग्राफ पे क्लिक करके और नंबर्स डाल सकते हैं।
तो आप देखें ये नंबर लग गए। ये अक्सर ये चीज़ वहाँ पे इस्तेमाल होती है जब आप कोई किताब वगैरह लिख रहे हैं, किसी को बताते हैं कि 47 नंबर लाइन में जाएं या 46 नंबर लाइन में जाएं, तो इस तरीके से यहाँ से नंबर डाल सकते हैं हम। अगर नंबर नहीं चाहिए तो नन कर देंगे ताकि जो ये नंबर हमारे हैं वो ख़त्म हो जाएं। ये देखें नंबर ख़त्म हो जाए। ये ब्रेक से मैं इसका आपको बाद में बताऊंगा, पहले ये वाटर मार्क देख लेते हैं। वाटर मार्क का काम है कि बैकग्राउंड में कोई चीज़ आप लिखना चाहते हैं वो चीज़ आपकी कोई कॉपीराइट ना कर सके, तो आप यहाँ से डू नॉट कॉपी भी कर सकते हैं। जैसे ही मैं इसको क्लिक करूँगा तो आप देखेंगे कि ये देखें, ये पेज के जो पीछे बैकग्राउंड में है लिखा हुआ है डू नॉट कॉपी। आप यहाँ से ये वाटर मार्क भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं वाटर मार्क में फिर जाता हूँ और कस्टमाइज़ कस्टम वाटर मार्क में जाता हूँ, तो यहाँ से ये विंडो ओपन हो जाएगी। देखें यहाँ पे मुझे अगर कुछ चाहिए तो मैं टेक्स्ट को क्लिक करूँगा और यहाँ पे लिखा हुआ है ए एस पी, यहाँ पे मैं इसको दे दूँगा। फॉर एग्ज़ाम्पल ले लें, आप अपनी तरफ से कुछ भी लिख सकते हैं, Sindh Pakistan. यहाँ से आप वाटर मार्क के कलर भी चेंज कर सकते हैं और यहाँ से आप फॉन्ट स्टाइल भी चेंज कर सकते हैं। ये आपके सामने फॉन्ट स्टाइल भी आ जाएंगे इस तरीके से। यहाँ से जैसे ही आप ओके करेंगे तो ये देखें पीछे से बैकग्राउंड में इस पे आ गया Sindh Pakistan. ये हर पेज पे आ जाएगा क्योंकि हमने वाटर मार्क जो अप्लाई किया था वो ऑटोमेटिक ही हर पेज पे आएगा। और ये है पेज कलर। अगर मुझे वाटर मार्क नहीं चाहिए तो यहाँ पे मैं वाटर मार्क में जाऊँगा और रिमूव वाटर मार्क कर दूँगा, तो आप देखेंगे कि ये वाटर मार्क जो पीछे बैकग्राउंड में दिखाई दे रहा था Sindh Pakistan वो ख़त्म हो गया। आप चाहें तो यहाँ से तस्वीर भी दे सकते हैं। कस्टम वाटर मार्क में जाके पिक्चर वाटर मार्क को क्लिक करेंगे और सिलेक्ट अ पिक्चर, जहाँ पे भी आपके पीसी में तस्वीरें पड़ी हुई हैं आप वहाँ से तस्वीर भी इंसर्ट कर सकते हैं। पेज कलर, देखिए पेज कलर जैसे ही मैं यहाँ पे कलर पे आ रहा हूँ तो देखिए पूरा का पूरा जो पेज है वो कलर हो रहा है, पर ये आप इस्तेमाल नहीं कीजिएगा कभी भी क्योंकि आपके प्रिंटर को नुकसान होगा। इसमें पूरा का पूरा जो पेज है वो कलर प्रिंट होगा तो इसमें आपके प्रिंटर का बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाएगा और इंक जो है ज़्यादा ख़त्म हो जाएगी आपकी। तो ये सिर्फ एक ऑप्शन दिया हुआ है, पर ये आप इस्तेमाल हरगिज़ मत कीजिएगा।
और ये रहा पेज बॉर्डर। देखिए जैसे ही मैं पेज बॉर्डर को क्लिक करूँगा तो मेरे सामने ये विंडो आ जाएगी और यहाँ से मैं इसको कोई भी एक पेज बॉर्डर दे स-, दे दूँ। आप देखें जैसे कि मैं ये वाली देता हूँ तो आप यहाँ पे देखेंगे बॉक्स पे मैं आ गया और यहाँ से मैं इसकी साइज़ भी छोटी बड़ी कर सकता हूँ। ये इसकी साइज़ है, वेथ है इसकी। वाटर मार ये जो पेज बॉर्डर है आप कितनी साइज़ क्या देना चाहते हैं ये पेज बॉर्डर। तो जैसे मैं ओके करूँगा तो ये देखें ये पूरे पेज पे जो है पेज बॉर्डर आ गई। अगर मुझे पेज बॉर्डर यहाँ से चेंज करनी है तो मैं दोबारा क्लिक करूँगा और यहाँ पे आऊँगा नीचे मज़ीद, और इसमें बहुत सारी डिज़ाइनें होंगी, आप कोई भी एक डिज़ाइन चॉइस करके और यहाँ से ओके कर सकते हैं। अगर मुझे पेज बॉर्डर नहीं चाहिए तो मैं पेज बॉर्डर में जाऊँगा और नन पे क्लिक करके और ओके कर दूँगा। तो ये देखिए पेज बॉर्डर जो है मेरी वो पूरी की पूरी ख़त्म हो गई। अच्छा, एक इसमें आपको मैं टेक्निकली चीज़ बताता चलूँ कि बाज़ ऑफिसों में आप काम कर रहे होते हैं तो वहाँ पे ऐसे होता है कि आपने आठ दस पेज में काम किया है और बीच में हमें कुछ पेज जो लैंडस्केप करने हैं और बाकी जो पेज है हमें वो पोर्ट्रेट करने हैं। तो उसको करने के लिए हम क्या करेंगे, मुझे कुछ मैटर चाहिए, equal to R A A N D bracket ten comma five. तो मेरे सामने चार पेज का मटेरियल आ गया। मैं थोड़ा जूम आउट करके आपको दिखाता हूँ। ये देखें, ये चारों के चारों जो पेज है मेरे वो पोर्ट्रेट हैं। अब मैं चाहता हूँ कि ये जो दो बीच वाले पेज है वो मेरे लैंडस्केप हो जाएं और जो लास्ट वाला पेज है वो पोर्ट्रेट हो और फर्स्ट वाला जो पेज है वो भी पोर्ट्रेट हो। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे पहले वाले पेज में आऊँगा, यहाँ पे बॉटम में एंड में खड़ा होकर यहाँ पे मैं डालूँगा पेज ब्रेक। ये जो ऑप्शन मैंने आपको कहा था ब्रेक्स, यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा। यहाँ पे सिर्फ दो किस्म के जो ब्रेक है वो इस्तेमाल होते हैं, एक होता है नेक्स्ट पेज के लिए और एक होता है कंटिन्यूस। कंटिन्यूस और नेक्स्ट पेज तकरीबन यही इस्तेमाल होते हैं। इसका मतलब ये होता है कि अब मैं इस पेज को यहाँ पे एंड करता हूँ और मैं नेक्स्ट पेज में जाके नया काम शुरू करना चाहता हूँ। जैसे मैं कंटिन्यूस ब्रेक करूँगा तो आप देखेंगे यहाँ पे कुछ दिखाई नहीं देता। तो आप यहाँ पे होम में आएंगे, शो एंड हाइड को आप क्लिक करेंगे तो ये देखें ये आपको बता रहा है कि यहाँ पे सेक्शन ब्रेक आपने डाला हुआ है। तो आप क्या करेंगे, यहाँ से फिर इसको हाइड कर देंगे और यहाँ से मैं खाली इंटर प्रेस करूँगा तो ये जो मेरी लाइन है वो इक्वल हो जाएगी। और इसी पेज के दो पेज छोड़ के और यहाँ पे एंड में आके मैं इस पेज के यहाँ पे मैं लगा रहा हूँ पेज ब्रेक। फिर याद रहे कि पेज ब्रेक अगर बीच वाले पेज आपको पोर्ट्रेट लैंडस्केप करने हैं और बाकी के पेज जो आपको पोर्ट्रेट करने हैं तो आपको पेज ब्रेक का ऑप्शन लाजमी इस्तेमाल करना पड़ेगा। अदरवाइज़ आपकी जो ये फ़ाइल है फिर काम नहीं करेगी, फिर आपको परेशानी का सामना करना पड़ेगा। ये चीज़ गौर से देखिए, कंटिन्यूस पेज ब्रेक। तो यहाँ से मैं होम में जाता हूँ, तो यहाँ से मैं इसको शो करता हूँ। आप देखें ये आइकॉन, इसको मैं शो करता हूँ तो ये मुझे बता रहा है कि आपने इसको भी यहाँ पे पेज ब्रेक जो है दिया हुआ है। इसको मैं हाइड कर देता हूँ। अब मैं जाता हूँ पेज में, पेज साइज़ में, और इस पेज में खड़े होके मैं जाता हूँ पेज में। ये देखें मार्जिन्स में लैंडस्केप, लैंडस्केप में जैसे ही करूँगा तो ये यहाँ पे देखें लिखा हुआ है दिस सेक्शन. ये कह रहा है क्या आप ये चीज़ सिर्फ इस सेक्शन पे अप्लाई करना चाहते हैं? मैं कहता हूँ यस। अगर मैं यहाँ से करूँगा दिस पॉइंट फॉरवर्ड तो ये दूसरे पेज पे भी अप्लाई हो जाएगा, पर मैं चाहता हूँ फ़िलहाल मुझे जो पेज ब्रेक मैंने लगाया हुआ है इसी पेज पे चाहिए, इसी सेक्शन में ही चाहिए, तो दिस सेक्शन पे लिख के यहाँ पे और मैं ओके कर दूँगा। तो आप देखेंगे ये देखें लैंडस्केप हो गया, यहाँ से भी लैंडस्केप हो गया और यहाँ से अभी तक हो गया लैंडस्केप। ये देखें मैं थोड़ा जूम आउट कर लेता हूँ। आप देखेंगे कि ये जो एक पेज खाली आ रहा है बीच में, ये इसलिए आ रहा है क्योंकि यहाँ पे जब मैंने पेज ब्रेक कंटिन्यूस लगाया था तो ये पेज ब्रेक नीचे वाले पेज में चला गया था। बाकी के जो हमारे तीन पेज हैं वो लैंडस्केप है और दो पेज जो है वो पोर्ट्रेट है। मैं इसको क्या करूँगा, यहाँ पे आके और डिलीट कर दूँगा। तो आप अब देखें, ये देखें जो ब्लैंक पेज था उस ब्लैंक पेज पे खड़े होकर मैंने खाली डिलीट का बटन प्रेस किया कीबोर्ड से तो वो पेज ख़त्म हो गया और बाकी का जो मेरा मैटर है वो सही का सही है। तीन पेज मेरे इस वक्त लैंडस्केप है और जो दो पेज है वो मेरे पोर्ट्रेट है। ये बड़े काम की चीज़ है, आपको ऑफिसों में काम आएगी। और एक चीज़ और मैं आपको इसमें बता दूं, एक होता है लीगल पेज। जब हम किसी शॉप पे प्रिंट आउट करवाने जाते हैं एग्रीमेंट पे, तो वहाँ पे हमें लीगल पेज पे काम करना होता है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे खड़े होकर और साइज़ में जाएंगे और यहाँ से लीगल कर देंगे। देखें ये मेरा पेज हो गया लीगल।
और बाकी के जो मेरे पेज हैं वो लैंडस्केप ही होंगे और जो मेरा ऊपर वाला पेज है वो लीगल होगा और जो नीचे वाले पेज हैं वो भी मेरे लीगल साइज़ के ही हो जाएंगे। अब मैं चाहता हूँ जो मेरा टॉप वाला पेज है, आप आपने देखा होगा अक्सर कि एग्रीमेंट का जो ऊपर वाला पेज है वो तकरीबन पाँच पॉइंट सेवन पे जो है ना टॉप पे उसका मैटर बना हुआ होता है उसका अपना एग्रीमेंट का। तो हम पेज सेटअप में जाएंगे, मार्जिन्स में टॉप पे हम करेंगे फाइव पॉइंट सेवन। ये देखें फाइव पॉइंट सेवन पे मैं जैसे ही ओके करूँगा तो आप मैं जूम आउट कर लूँ। ये देखें जो ऊपर वाला पेज है वो साढ़े पाँच इंच से थोड़ा ज़्यादा खाली हो जाएगा और उसका जो मैटर है वो नीचे आ जाएगा। अगर एक दो लाइनें आपकी दूसरे पेज में जा रही है तो हम क्या करेंगे, एरिया को रेंज में लेके और फॉन्ट को थोड़ा छोटा कर लेंगे। जैसे हम फॉन्ट को थोड़ा छोटा करेंगे, ये देखिए पूरा एक पेज पे मेरा मटेरियल आ गया और ऊपर जो मेरा साढ़े पाँच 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 पॉइंट जो सात इंच का मैंने ऊपर से जगह खाली रखा था वो ऊपर खाली होगी। जब हम प्रिंट देंगे, कंट्रोल पी प्रेस करेंगे तो ये प्रिंट प्रीव्यू देखें आपके सामने आ गया। तो ये मुझे शो कर रहा है कि ये जो आपका लीगल साइज़ का पेज है, टॉप से जो आपका पेज इतना खाली है और यहाँ से आप प्रिंटर सेट कर सकते हैं। आपके पास कोई भी प्रिंटर हो आप यहाँ से कोई भी एक प्रिंट दे सकते हैं। अगर आपके पास मुख्तलिफ प्रिंटर है तो आप यहाँ पे इस ऑप्शन में आके जैसे आप इसको यहाँ से क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे प्रिंट के जो है ना प्रिंटर के ऑप्शन आ जाएंगे कि आपके पास कौन सा प्रिंटर है आप और ये प्रिंट किस प्रिंट पे देना, प्रिंटर पे देना चाहते हैं। आप यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आल पेज पे क्लिक करेंगे तो आल पेज पे हो जाएगा। मैं चाहता हूँ कि आल पेज पे ना हो, प्रिंट करंट पेज, मैं चाहता हूँ सिर्फ इस पेज पे हो, तो प्रिंट करंट पेज पे क्लिक करूँगा तो सिर्फ मेरा ये वाला पेज, पहला वाला जो पेज है वो प्रिंट होगा प्रिंटर के अंदर। और यहाँ से आप प्रिंटर की मज़ीद सेटिंग भी कर सकते हैं। ये देखें पोर्ट्रेट और लैंडस्केप, आप यहाँ से भी पोर्ट्रेट और लैंडस्केप कर सकते हैं। और यहाँ से आप लीगल साइज़ से हटा के ए फोर भी कर सकते हैं, ए थ्री भी कर सकते हैं, लेटर साइज़ भी कर सकते हैं। तो ये ऑप्शन आपको प्रिंट के ऑप्शन में भी आ जाएगा। अगर मज़ीद आप इसमें कुछ करना चाहते हैं तो वो आप प्रिंटर प्रॉपर्टीज़ में जाके यहाँ से भी आप सेटिंग कर सकते हैं। ये आपके सामने सेटिंग खुल गई इसकी। आप किस पे पेज देना चाहते हैं, कस्टमाइजेशन में जाके आप कस्टम कर सकते हैं पेज को। यहाँ से आप कोई भी एक इफ़ेक्ट भी दे सकते हैं। इफ़ेक्ट जैसे कि हमने वहाँ पे वर्ड में पढ़ा था वाटरमार्क, आप यहाँ से भी दे सकते हैं प्रिंटर से। ये प्रिंटर के अपने ऑप्शन होते हैं। फ़िलहाल मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ। अगर मैं दोबारा होम में जाना चाहता हूँ, यहाँ पे होम में क्लिक करूँगा और मैं वापस ही अपने काम में आ जाऊँगा। दोस्तों मेरे ख्याल में तकरीबन आपको बहुत कुछ समझ में आ गया होगा। अगर किसी भी दोस्त को कुछ चीज़ पूछनी है इस क्लास के बाबत तो आप कमेंट्स करें, तो इंशाअल्लाह मैं नेक्स्ट टाइम उस पर एक लंबी वीडियो बना के आपके सामने शेयर कर दूंगा। तो आज इसी के साथ ही हम क्लास ख़त्म करते हैं। इंशाअल्लाह फिर दूसरी क्लास में हम हाज़िर होंगे। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।